असलाम अलेकुम दोस्तों तो यह आज चौते दिन का सेकंड पार्ड है तो विडियो मां यहां से कंटीन्यू कर रहा हूं यहां पर अभी कुछ बर्बरी बक्रे हैं यहां पर नंबर लिखा हुआ है यहां पर तो प्राइस रेंच वैसा ही है 25,000, 30,000, 35,000, 40,000 यह इनका आसकिंग प्राइस अब करें तो हम लोग चलते हैं अभी इस तरफ ऐसा लग रहा कुछ चेंजेस हो गए कल मैंने जो विडियो शूट कर रहा था अभी कुछ अलग बक्रे सब दीख रहे हैं लगता है यहां से वहां लोगों को शफल गया गया है यह अदुल तो थे कल मगर आगे के बहुत भरे भी दिख रहा है यहां पर देखते हुए आप देख सकते हो पूल Yayayayya discussions अभी यहां पर यहां अंदर जाने से पहले इस यहां अंदर जाने से फेले मैं एक बकरा दिखाना चाहता हूं यहां पर काफी बैंतम पालने वाली चीज़ आपका ये क्या दाथ पर ये दो दाथ पर क्या बात कर रहे हैं बताओ दाथ दिखाऊ ना ये दो दाथ पर है और ये बहुत छोटा है तो लग रहा है ये किते साले साथ 8-10 किलो कर रहेगा मतलब बैंटम साइस की वरवरी है क्या प्राइस बोल रहे हैं पैजा किता बोल रहे हैं वाइस हजार रुपय इनका आस्टिंग प्राइज हैं बहुत ही खुबसूरत और छोटा थी है अब एक नॉर्मल बखरी का बच्चा कैसा होता है पैदा होता है और वह कुछ महीने बर क होता है तो वह साइज में है यह और दो दात का भी फिला यह जगा है आप यह जगे पर होना मतलब जगा बदलोगे तो नहीं न अच्छा तो यह जगा है देखो यहां 1228 लिखा है जस्ट उसके यहां पर ही है यह बच्चा तो जो भी कोई ऐसा एंटिक चीस लेना चाहता है वह इनसे कॉंटेक करो आस्किंग फ्राइस बाइस हजारे बाकी जो भी है वह आप भाउत हो कर सकते हो वह उनके उपर हो चाहिए तो मैंनका नंबर भी आपको नंबर दो गया आप कितना चाहिए इनका नंबर एक पर और बोलो सेवन डबल सेवन और इनको कॉल कर लेना पूछ लेना एड्रस वगेरा कहां पर हो और यह बहुत ही प्यारी चोटा सी दो दात्स पर यह है वह बेंटम साइस का है तो हम लोग चलते हैं अभी अगले गाले में पहले मैं इधर आता हूं इधर कवर करता हूं यहां कुछ अच्छे बख रहते मगर भाई एक चीज़ यह कोई भी किसी को नंबर दूं तो किसी को भी ऑनलाइन पेमेंट करके बुक नहीं करना बेपा अब महां पर जाके देखो अब महां पर जाके देखो अब माशा अल्ला यहां पर एक ख़जाना रखा हुआ है सफेद बत्रों का फूजत वग्यरा है काफी काफी को माशालला रहो आप देखो चैरेश के किसका है यह आपका है कितने किलोगा रहे गए यह यह असी असी कितने दाथ पे रहे गए यह इसलिए मैं ने रोक लिया यह आपर वीडियो चार दाथ पे है यह भी तो इसका कुछ पैसा क्या बोल रहा हुआ है पच्पन साथ हजार पे इनका आस्किंग फ्राइज है मगर वह आप आके इनसे भावता करके कम कर सकते हो हना कम हो जाएगा ना वह तो इनका आस्किंग फ्राइज है वह बोल रहे है उनकी चीज़ और काफी खुबश्रत बड़ी बड़ी चीज़ यहां पर आपके पास सबसे बड़ा वख्रा है कुन सा है सबसे बड़ा वख्रा कि वहां पर दिखाओगे इनके पास एक सबसे बड़ा वक्रा है हेवी साइज में तो वो जरूर देखना और ये वीडियो को वाच करते रहना आगे नहीं भगाना नहीं तो आप से काफी चीज़े मिस हो जाएगी और उसका चहरा इतना बड़ा है यहां से मुझे दिख रहा है जिस चीज़ को लेकर आ तो यह इनके सबसे बड़े वक्रे हैं माशालला लेकर आ रहे हैं यह वो स्कुने में छुपा हुआ था इसलिए मैंने इनसे पूछ लिया कि आपका सबसे बड़ा वक्रा बता हूँ कुछ लोग होते बड़े वक्रों के शौकिन होते हैं तो ओ हो माशालला चीज देखो इसके चेरे पर रुआवा उसकी जालर पट्टी देखो जगा काफी छोटी पड़ गई है यह रहा वह इनका सबसे में वह सई से दिखाऊ ना यह थोड़ा यह क्या है मालूम कि आप ही वीडियो अप्लोड होएगा ना तो इसको देखके काफी लोग आए गे तो यह वीडि यह कितना लिखा है नंबर 47 है यहाँ पर 47 लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा है 1248 इसके बाजू में यह देखो और यह अंडूल है अभी फिलाल यह इसका प्राइस कितना बोल रहे हूँ माशालला यह भी काफी बड़ा कसी है और उसके बाजू में यह अंडूल है यह 100 प्लस बेट पे रहेगा और इसका चेरे और इसका रॉआब देख सकते हो इसको और थोड़ा इदर ला सकते हो गया इसको हटागे मतलब हाँ यह ब्लैक वाला इसको ऐसा आड़े मैं देखो चीज देखो सीना ओणा देखो माशालला इसको हां इसा इसा इसाई साथ काफी जगा इनकी चोटी है ना तो इसलिए उसको थोड़ा तेकलिफ हो और लानुमार ढ़ता दिम कितने दात पे ये दात दिखाऊगे इसका दो चार चे आठ ड़ पे आठ पे ये दात वगेरा सब देख लेना काफी अच्छी चीज़े सीना होना काफी चौड़ा इसका और काफी रुआपदर चीज़े 100 प्लस वेट पे है ये इसका कितना कुछ प्राइस है कि अभी भाव न तो जिस किसी को भी इसका भाव जानना है वो यहां पर आके इन से बात कर सकते हैं इनके पास बहुत ही एक्स्ट्रिम कॉलिडी का वह बख रहा है और भी काफी है इनके बस मगर काफी भीड है इसमें तो मैं नहीं जा पार रहा हूं अंदर जानी पाई गया तो अगले गाल बहुत बड़े फर्मे का बखराई है अभी इनका थोड़ा सुबा सुबा का टाइम है खाने पिने का सब चल रहा है फानी में 32 डाल के दिया जा रहा है थाज में के लिए अच्छा होता है इसमाइल भाई आपका नम इसमाइल भाई आपका नमबर देना चाहोगे बोलो इसलिए मैं पूछ रहता ना कि कोई भी आएगा आपको कॉल करेगा जगा होगा समझ में नी आएगी तो आपको कॉल करके आपके आसकता है आपकर यह अपना नमबर बता रहे मैं आपको एक बखरा और बताता हूं जो मुझे इसमें एक और काफी पसंद आया वह यह इनका नमबर डबल नाइन टू एट पोर वन फोर थ्री एट सिक्स यह इनका नमबर है अगर किसी को भी जगा ना मिले तो वह इ एक बखरा और दिखाना चाहूंगा मैं यह दिखो नहीं जो सबसे बड़ा बखरा एक और वाइट वाला हाँ यह बड़े मुंडी का यह देखो इनकी चीज माशाला यह देखो यह उससे भी ज्यादा है भी है इसका जालर पट्टी देखो थोड़ा विडियो में थोड़ा में साइट करो इसको साइट करो माशाला यह देखो भाइट यह से पहले के जो मुंडा दिखा है मैंने यह उससे भी हेवी है और इसका चैरा पट्टी आए थोड़ा बख्रे थोड़ा जाइट करो नहीं हम आजएं पर फॉपषूरत चीज है प्राइस क्या होगा मुझे न सब्सक्राइब अब से लिए इसमाइल भाई का नमबर मैंने बता दिया हूं किसी को जगा नहीं मिले तो पंटेक करके आओ यहां पर और इसमाईल भाई यह कित्ते दात पे रहेगा कुछ है आइडिया बताओ यहां है कि छे दाथ कि दो चार चे चे दाते ना आड़ अदम बारी के मसलें छे दात पर बहुत ही बड़ी चीज़ है एक सो पचीस किलो वेट इसका 125 केजी वेट इसका उनका कहना है और दिख भी रहे हैं आप देखोगे ना इसको बाहर निकालके तो आपको पदा चलेगा वैसे निकालते हैं आप आप बाहर आप आप अब यहां पर भी है कुछ लॉड नॉर्मल है है मगर वो जो गाला था वो शॉकिन लोग का गाला है जो काफी हैवी बक्रे और खुबस्रोत बक्रे पसंद करते हैं उससे भरा वाए वो गाला तो वहां पर जा सकते स्माहिल बाई के पास पर अभी ओ यहां पर भी काफी बक्रे हैं कियां पर बहुत बड़ा वक्रा यह एक लंबा बम करते हर गाले में ना कुछ नगी ने वोते हैं के जो कफी लोग हैवी लेकर आते अच्छ लेकर आते हूं जुंड में रहते इसकी वजेसरी लूग कि इनके पास काफी क्राउड जनता है यह पास भी हम अगर काफी अभी यहां पर अंधिर है तो इत्ते समझ में यहां रहे बख्रों तुम आगे चलता हुआ कि मीडियम रिंज के बख्रे में अगर पैसा तो जादे ही बोलेगी आपके बख्रे क्या नाम आपका तब्रेश भाई कहां से आयो राजिस्तान चित्तोर गड़ आपके कितने बख्रे लेकर रहे हैं 117 बख्रे और आप कम से कम पैसा और ज्यादा से ज्यादा कितने गाए पास एक कम से कम 15,000 वाला बख्रा है और ज्यादा से ज्यादा जो बख्रे का प्राइस है वो 60,000 रुपे तक है तो बजट फैमिली बजट वाले बख्रे है इसमें काफी आप जो कोई भी खरीदना आएगा तो मतलब जो भाव बोलोगे तो इसमें कम ज्यादा आप कर दो ग तफ्रेज भाई के बारे में तफ्रेज भाई का गाला कितना है 243 1243 है क्या यहाँ पर जगा कुन सी है नंबर कितना है यहाँ पर हाँ यहाँ एसा 12 लिखावा है मैं S2 के अंदर हूँ यह सामने फुट प्लाज़ा है स्टॉल लंबर साथ लिखावा है वही गली में हूँ मैं यहाँ पर और वही आगे स्माइल भाई भी है तो यह इनके बकरे इस साइड भी है काफी यहाँ देखो एक बड़ा बख रहा है इनके बस कितने किलो का बख्रा रहे हैं कितने किलो का बख्रा रहे हैं कितने किलो का बख्रा रहे हैं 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 किलो किलो का बख्रा रहे हैं किलो किलो का बख्रा रहे हैं किलो किलो का बख्रा सपाथ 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 कां से आयो कितने बखरे लायो लेकर आयो ओके माशानला यह बखरा एक मेरे पास खुछ चल के आया है तो आप यह बताओगे यह बखरा कितने पैसे में दे रहे हो दात कितना होगा चार दात पे चार दात पे चार दात पे इनका कहना और चार दात पे प्राइस काम हो जाएगा अगर कोई लेने आएगा तो पैसा कम हो जाएगा वो इनका कहना है 40,000 रुपया तो इनके पास काफी अच्छे इसको क्या बोलेगे चेचा मेवाती क्या बोलेगे इसको आपके पास सबसे बड़ा वकरा कौन से है सबसे बड़ा वकरा वजंदर में कौन सा उस तरफ है दिखाओगे कुछ लोग है ना ग यह इन चाजा के पास सबसे एक हैवी बड़ा है माशालला तो मैं उधर ही चले जाता हूँ यह है यहां का कि इस पर राइस बोल रहे है इसका इसका एंका और काफी लैंट वागेर हैं अच्छा है उच्छा कितने तो एंक बर नहीं पर कितना घटा रहेगा वह नहीं पाता वक्रे ज़ल्दी दिखाते नहीं है दो चार आठ पे कहा है कि जह दात पे है अर्टा भी लगा दिया है और यह आड़ा भी लगा तो यह चाजा जब से बड़ा पक्रा है 105 किलो एक सो तीन किलो पर कोई और इसका पैसा बोल रहे ते किपा बोल रहे ते माद काम हो जाएगा यह भी काफी हाइड में इसके हाइड बहुत ज्याद है चाजा कित्ता रहेगी बैयाली 43 43 43 43 43 43 की हाइड यह इनकी इसका कितना कह रहे हो चाजा इसका 65,000 रुपिस आस्किंग प्राइस है मगर जो भी आप भावतों कर लेना मैं तो भावतों नहीं कर सकता क्योंकि मेरा काम है वीडियो बनाना और इनसे प्राइस पुछना नब्बे किलो तक और दात कितना इसके छे दात के अच्छ नमबर लिखा हु है 1241 यही गाला है और यह सामने फुट प्लाजा है यह फुट प्लाजा ट्लाजा स्टोल नमबर साथ के सामने ए और चजा आपका नमबर बोल दो गे मेरा नमबर पिच्याद नुनाँचास डबल जीरो पिच्चास इक्तालिस तो यह इनका नमबर है मैं यह इनका नंबर है आप कोई मतलब किसी को जो पचान यह सब नंबर को प्रॉपर जानता हो तो वह कर लेना नंबर तो आप वह कंटेक्ट करके जगे पे इनके आ सकते हो देखने के लिए मगर ऑनलाइन पर्मेंट किसी को भी नहीं करना कोई भी वकरा नहीं रुकाना बिग गया तो बिग गया जो भी है इनसे सिव लोकेशन के लिए ही कॉल करना और यह वीडियो भी मैं यहां पर खतम कर रहा हूं यह मेरा सेकंड पार वीडियो था फोट देगा तो यह मैं परजिश कर रहा हूं आज के मेरा चौथा दीन है इससे पहले भी मैंने चारो दिन की वीडियो शूट किया तो इसके बाद आप थर्ड पार्ट आएगा आज के दिन का तो वह मैं भी शूट करने लिए निकलू आ क्योंकि वीडियो में यहां पार इसलिए क्लोज कर रहा गई है अट्रा मिनाट की हो गए वीडियो तो अपलोड करने में बहुत टाइम चले आएगा तो मैं इसको पार्ट वाइस में अपलोड करूंगा दूआ में याद रखना अस्सलाम अलेकूं